हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं रलित सावलिया और आप देख रहे हैं मेरा YouTube channel R S automotive. तो आज फिर से एक कंपेयर वीडियो लेकर हम आ चुके हैं। तो आज की कंपेयर वीडियो में दो बाइक्स की कंपैरिजन होने वाले। काफ़ी दिनों से जो है कार का कंटेंट चल रहा था, बट आज हम जो है बाइक का कंपेयर करने वाले हैं। ये दोनों बाइकें जो है सेम प्राइस सेगमेंट में आने वाली बाइक है। एक है बजाज की तरफ से आने वाली Bajaj Pulsar N S two hundred और दूसरी है टीवीएस की तरफ से आने वाली TVS Apache R T R two hundred. दोनों ही दो सौ सीसी की काफ़ी अच्छी बाइक है। तो इस वीडियो को पूरा देखें और ऐसा ही डेली ऑटोमोबाइल कंटेंट देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। तो चलिए चलते हैं वीडियो की तरफ। तो भाई दोनों ही बाइकों के बारे में बात करें तो दोनों ही बाइकें काफ़ी शानदार बाइकें हैं अपनी प्राइस रेंज के हिसाब से, क्योंकि इन दोनों ही बाइक की प्राइसिंग की बात करें तो दोनों ही बाइक की प्राइसिंग है 1.3 लाख रुपीस और एक लाख तीस हज़ार रुपये में इससे अच्छी बाइक जो है कोई भी कंपनी नहीं दे सकती। Top of the level feature दे रखे हैं आपको एक लाख तीस हज़ार रुपये में। तो सबसे पहले दोनों के स्पेक्स का कंपेयर करते हैं और लास्ट में देखते हैं कि कौन सी बाइक आपके लिए अच्छी है। तो सबसे पहले बात करते हैं दोनों के इंजन की। तो दोनों में 200 सीसी का इंजन आपको देखने को मिलता है। एन एस टू हंड्रेड में 24 हॉर्स पावर का इंजन है, जबकि जो टी वी एस अपाचे है उसमें 20 हॉर्स पावर का इंजन है। तो पावर में थोड़ा फ़र्क आपको देखने को मिलता है, क्योंकि भाई दोनों के ट्रांसमिशन में भी फ़र्क है, क्योंकि एन एस टू हंड्रेड में सिक्स स्पीड ट्रांसमिशन है, जबकि अपाचे आर टी आर में फाइव स्पीड ट्रांसमिशन देखने को मिलता है। टॉर्क की बात करें तो एन एस टू हंड्रेड में एटीन पॉइंट फाइव नैनोमीटर का टॉर्क देखने को मिलता है, जबकि अपाचे आर टी आर में सिक्सटीन पॉइंट एट नैनोमीटर का टॉर्क देखने को मिलता है। तो हाँ, पिकअप में भी एन एस टू हंड्रेड थोड़ा सा आगे है, इतना ज़्यादा भी फर्क नहीं है दोनों के पिकअप में। अगर डिस्क की बात करें तो N S two N S two hundred में थ्री हंड्रेड मिलीमीटर के फ्रंट डिस्क है, जबकि अपाचे में टू हंड्रेड एंड सेवेंटी मिलीमीटर के फ्रंट डिस्क है, जो कि थोड़ा डिसअपॉइंटमेंट देने वाली बात है अपाचे आर टी आर में। वैसे फ्यूल टैंक की बात करें तो दोनों में ही बारह लीटर का फ्यूल टैंक है। डिज़ाइनिंग भी दोनों की ऑलमोस्ट सेम है। बाकी जो अपाचे आर टी आर है उसकी डिज़ाइनिंग थोड़ी ड्यूक से मिलती जुलती आपको देखने को मिलती है। बाकी एन एस टू हंड्रेड की डिज़ाइनिंग मुझे पर्सनली थोड़ी ज़्यादा पसंद आई। और एक जो फीचर है जो कि एन एस टू हंड्रेड में डिसअपॉइंटमेंट देता है काफ़ी ज़्यादा, जो कि है सिंगल चैनल ए बी एस। तो भाई एक स्पोर्ट बाइक या एक नेक्ड बाइक में या ड्यूअल चैनल ए बी एस आपको मिलना चाहिए, जो कि T V S Apache R T R में है। तो भाई T V S Apache R T R में एक फीचर जो है वो मुझे काफ़ी अच्छा लगा। तो अब बात करते हैं कि कौन सी बाइक आपके लिए अच्छी है। तो दोनों बाइक की ऑल ओवर बात करें कि कौन सी बाइक अच्छी है, तो दोनों ही बाइक में भाई जो फीचर होने चाहिए एक लाख तीस हज़ार की बाइक में, भाई दोनों ही बाइक में काफ़ी अच्छे फीचर दिए गए। शायद एक लाख तीस हज़ार के ऊपर के भी फीचर आपको जो है दोनों ही बाइक में देखने को भी मिलते हैं।
एक लाख तीस हज़ार रुपये में इससे ज़्यादा फीचर शायद ही कंपनी कोई प्रोवाइड कर पाए। बस ऑल ओवर जो एक एन एस टू हंड्रेड में मुझे डिसअपॉइंटमेंट देखने को मिली कि उसमें वन चैनल ए बी एस यानी कि वन टायर में ही आपको ए बी एस देखने को मिलता है, जो कि शायद आपको हंड्रेड किलोमीटर पर आवर की ऊपर की स्पीड पर जो है थोड़ी दिक्कत दे सकता है। वहीं अगर अपाचे आर टी आर की बात करें तो इसमें भी एक डिसअपॉइंटमेंट है कि इसमें पावर थोड़ा सा कम है, इतना ज़्यादा भी कम नहीं, बट इसमें जो है ड्यूअल चैनल एबीएस देखने को मिलता है। वैसे लुकिंग की बात करें तो लुकिंग में मुझे पर्सनली एन एस टू हंड्रेड ज़्यादा अच्छी लगती है, बट वैसे अपाचे आर टी आर की लुकिंग भी इतनी ज़्यादा बुरी नहीं है। अपाचे आर टी आर की लुकिंग आपको थोड़ी थोड़ी ड्यूक से जो है इंस्पायरिंग देखने को मिलती है। तो वैसे अपाचे आर टी आर मुझे ऐसा लगता है कि एक बेस्ट ऑप्शन रहेगा। वैसा नहीं है कि pulsar N S two hundred best नहीं है, वो भी भाई अपने हिसाब से काफ़ी अच्छी बाइक है, क्योंकि भाई उसकी बिल्ड जो है अपाचे आर टी आर से थोड़ी शायद अच्छी है, ऐसा मुझे लगता है। और राइडिंग पोस्चर भी दोनों का काफ़ी अच्छा है, टूरिंग में भी जो है आप इसे यूज़ कर सकते हैं, स्पोर्ट में भी यूज़ कर सकते हैं। तो भाई वैसे दोनों बाइकों में कोई भी दिक्कत नहीं है, बट जो है एन एस टू हंड्रेड में एक ए बी एस की मुझे जो है दिक्कत लगी कि सिर्फ वन चैनल ए बी एस आपको दिया गया है। तो बस आज की वीडियो में इतना ही। अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगे तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, कोई भी डिफिकल्टी या कोई भी वीडियो सजेशन है तो नीचे कॉमेंट कीजिए, और अगर आपकी कोई डिफिकल्टी बढ़ी या आपको जो है कोई अच्छा सा सजेशन है तो मुझे इंस्टाग्राम आईडी जो है वहाँ डीएम कीजिए और वहाँ फॉलो कीजिए। वहाँ काफ़ी अच्छे अपडेट्स मैं आपको देता रहता हूँ ऑटोमोबाइल इंडस्ट्रीज के बारे में। मेरी इंस्टाग्राम आईडी है आर एस ऑटोमोटिव, आपको भी स्क्रीन पर भी दिख रहा होगा। तो बस आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं आपको इसकी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।